तो यहाँ पे हमारे सामने ये सवाल है माइनस तीन आठ एक और माइनस सात पाँच दो से होकर गुजरने वाली रेखा के दिक् अनुपात यानी डायरेक्शन रेशियोज और दिक् कोसाइन यानी डायरेक्शन कोसाइंस लिखिए। तो हमें दो बिंदु दिए गए हैं और इनके बीच से गुजरने वाली कोई रेखा है, कुछ ऐसे। हमें बताना है कि इस रेखा के डायरेक्शन रेशियोज और डायरेक्शन कोसाइंस क्या हैं। तो क्योंकि हमें ये दोनों बिंदु दिए हुए हैं, हम इनको जोड़ने वाले सदिश को आसानी से निकाल सकते हैं। हमें पता है कि अगर दो बिंदु हो x1, y1, z1 और x2, y2, z2, तो पहले बिंदु से दूसरे बिंदु तक जाने वाला सदिश होता है x2 minus x one i cap plus y two minus y one j cap plus z two minus z one k cap, कुछ इस तरीके से। तो इसको हम, इस सदिश को हम आसानी से निकाल सकते हैं। अब अगर हमें सदिश मिल गया तो हम डायरेक्शन कोसाइंस भी निकाल सकते हैं। कैसे? मान लीजिए एक सदिश है हमारे पास x i cap plus y j cap plus z k cap. Direction cosines होते क्या हैं? डायरेक्शन कोसाइंस हमें बताते हैं कि ये जो सदिश है ये एक्स एक्सिस के साथ, वाई एक्सिस के साथ और जेड एक्सिस के साथ क्या एंगल बना रहा है, जो एंगल बना रहा है उनका कोसाइन आखिर क्या है। तो मान लेते हैं ये x है, ये y है और ये z है। तो ये जो हमारा सदिश है ये x axis के साथ अगर अल्फा एंगल बना रहा है, y axis के साथ बीटा और z axis के साथ गामा, तो डायरेक्शन कोसाइंस होंगे हमारे कॉस अल्फा, कॉस बीटा और कॉस गामा। तो कॉस बीटा क्या होगा हमारा? कॉस बीटा होगा बेस बाय हाइपोटेनस, और यहाँ पे इसका बेस होगा y और हाइपोटेनस है हमारा इसकी लंबाई, इस सदिश की लंबाई जिसको हम r कह देते हैं। तो कॉस बीटा हो जाएगा बेस बाय हाइपोटेनस। इसी तरीके से कॉस अल्फा होगा हमारा x बाई are और कॉस गामा होगा हमारा z बाई are. तो इस तरीके से हम डायरेक्शन कोसाइंस निकाल सकते हैं अगर हमें सदिश पता हो तो। X, y और z तो हमें पता है, और r निकालने का तरीका होता है, इसकी लंबाई निकालने का तरीका होता है इसका मैग्नीट्यूड निकालना, जो कि होता है x square plus y square plus z square. तो इसका उपयोग करते हुए, इस सदिश का उपयोग करते हुए हम इसी तरीके से इसके डायरेक्शन कोसाइन निकाल सकते हैं। तो चलिए करते हैं। इससे पहले कि मैं करूं, आप एक बार खुद से कोशिश कीजिए। तो उम्मीद है आपने की होगी। यहाँ पे हम x1, y1, z1 और x2, y2, z2 को अगर रखें तो हमें क्या मिलेगा? ये मिलेगा। हमने x2 की जगह माइनस सेवन रख दिया और x1 की जगह माइनस थ्री। इसी तरीके से y और z भी। तो इसको हल करने पे हमें मिलेगा।
Minus four i cap minus three j cap plus k cap. तो ये हमें मिल गया सदिश। अब इस सदिश से हम डायरेक्शन कोसाइन निकालते हैं। कॉस अल्फा हो जाएगा हमारा x, जो कि यहाँ पे माइनस फोर है, डिवाइडेड बाई आर. आर होगा इसका मैग्नीट्यूड, जो कि है हमारा यहाँ पे रूट ओवर माइनस फोर का स्क्वायर यानी सिक्सटीन प्लस थ्री का स्क्वायर यानी नाइन प्लस वन का स्क्वायर यानी वन। तो ये हो गया minus four by root twenty six. इसी तरीके से कॉस बीटा और कॉस गामा भी मिल जाएंगे हमें। कॉस बीटा हो जाएगा माइनस थ्री डिवाइडेड बाई, लंबाई तो सेम रहने वाली है तो यहाँ पे सीधा रूट छब्बीस लिख देते हैं, और कॉस गामा हो जाएगा हमारा वन, क्योंकि हमारा प्लस के कैप था तो one divided by root twenty six. तो ये हमने तीनों दिक् कोसाइन तो निकाल लिए। इसके अलावा हमें निकालना था दिक् अनुपात यानी डायरेक्शन रेशियोज। तो चलिए डायरेक्शन रेशियोज निकालते हैं। तो डायरेक्शन रेशियोज होते हैं हमारे वेक्टर के कंपोनेंट्स, और वेक्टर के कंपोनेंट्स तो यहाँ पे हमने निकाल ही लिए माइनस फोर, माइनस थ्री और वन। तो हमारे डायरेक्शन रेशियोज हो जाएंगे माइनस फोर, माइनस थ्री और वन। ये हो गए हमारे दिक् अनुपात यानी डायरेक्शन रेशियोज। तो इस तरीके से दो दिए गए बिंदु के हम डायरेक्शन रेशियोज और डायरेक्शन कोसाइंस निकाल सकते हैं, उन दोनों को जोड़ने वाले सदिश को निकाल के।